वैसे फ्रेंड्स आपने भी जाने अनजाने में गलती से फ्रेंड्स अपने जो two-factor authentication है उसे ऑफ कर लिया है। अब ऑफ करने के बाद तुरंत यहाँ पे आपने फेसबुक को लॉग आउट कर लिया है एंड लॉग आउट करने के बाद लॉगिन करने के बाद एक आपको प्रॉब्लम आ रही है। सबसे पहले मैं प्रॉब्लम दिखाता हूँ। लॉगिन करते एक आईडी पे मुझे प्रॉब्लम आ रही है एंड उसका सोल्यूशन भी जानने वाले हैं, बट हम पहले तो प्रॉब्लम जान लेते हैं। एग्जाम्पल महेश एम हराड़, यहाँ पे इस वाले आईडी पे मुझे प्रॉब्लम आ रही है, मैं इसको लॉगिन करके भी आपको दिखाता हूँ। मैंने यहाँ पे लॉगिन कर दिए, तो लॉगिन करते ही यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या शो हो रहा है, keep your account safe problem. मतलब फ्रेंड्स यही प्रॉब्लम आपको शो हो रहा है एंड नीचे enable two factor authentication show हो रहा है। तो फ्रेंड्स इस प्रॉब्लम को आप बड़ी आसानी से फिक्स कर सकते हो। एक्चुअली प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है इसके बाद के स्टेप में। मतलब हम जैसे अनेबल two-factor authentication इसके ऊपर क्लिक कर देते, तो जैसे ही क्लिक कर देंगे फ्रेंड्स, तो क्लिक करते ही यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा आईडी यहाँ पे लॉग आउट हो गया है। तो फ्रेंड्स यही प्रॉब्लम आ रही है जिसके कारण हम टू फैक्टर को लॉग आउट करने के बाद यहाँ पे लॉगिन नहीं कर पा रहे, यहाँ पे टू फैक्टर को अनेबल नहीं कर पा रहे। तो इसके कुछ सोल्यूशन है, कई सारे सोल्यूशन फ्रेंड्स, जो जो भी फ्रेंड्स हेल्पफुल सॉल्यूशन है जहाँ पे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है, तो वो यहाँ पे आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अब ध्यान से वीडियो को देखिए, वीडियो हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, 300 लाइक के टारगेट को ज़रूर कंप्लीट करना, जिससे इस टॉपिक के रिलेटेड और भी कुछ मुझे पता चल जाता है, कोई भी अपडेट आती है एंड मैं प्रैक्टिकल और यहाँ पे कोई सॉल्यूशन आप जानना चाहते हो तो वो मैं यहाँ पे ला सकूँगा। ज़रूर वीडियो को लाइक करना, लाइक से मोटिवेशन मिलता है और कुछ नहीं। अब फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक कमेंट कर लो, बस इस प्रॉब्लम के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है और कोई भी प्रॉब्लम आ रही है कमेंट कर लो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे क्लिक करो। मैक्सिमम उस टॉपिक के रिलेटेड कमेंट आएंगे तो 100% मैं वीडियो बना दूंगा। तो फ्रेंड्स इस प्रॉब्लम का बिल्कुल सिंपल एंड आसान तरीका है। पहला तरीका यहाँ पे ये कि फ्रेंड्स फेसबुक को अभी भी पता नहीं चल रहा है कि लोगों को यहाँ पे ये प्रॉब्लम आ रही है। तो पहले तो यहाँ पे आपको क्या करना है, पहले तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको प्ले स्टोर में जाना है एंड फ्रेंड्स यहाँ पे बस आपको फेसबुक को सर्च कर लेना है। फेसबुक सर्च किया, फेसबुक के ऊपर क्लिक करके पहला यहाँ पे आपको काम ही करना है एंड फेसबुक को फीडबैक देना है। नीचे आने के बाद ऐप सपोर्ट पर क्लिक करना है एंड फ्रेंड्स यहाँ पे ईमेल के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे फ्रेंड्स एक ईमेल आपको डालना है जो मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सब्जेक्ट में लिखना है Facebook keep your account safe problem. यहाँ पे लिखना है two F A not enable auto back problem, इतना आपको मेंशन करना है। एंड यहाँ पे नीचे एक रिपोर्ट पेस्ट करना है जहाँ पे मैंने अच्छी तरह से बताया कि एक्चुअली प्रॉब्लम क्या आ रहा है। प्रॉब्लम का आपके पास स्क्रीनशॉट है तो वो भी यहाँ पे ऐड करिए। यहाँ पे इस वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे अटैच फाइल पे क्लिक कर लेना है फ्रेंड्स एंड उस प्रॉब्लम का यहाँ पे स्क्रीनशॉट ऐड करना है। ऐड करने के बाद यहाँ पे आपको इस रिपोर्ट को सेंड कर लेना है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये काफ़ी बड़ी एंड सीरियस प्रॉब्लम है, तो इसके बारे में आपको पहले तो यहाँ पे फेसबुक को बताना ही है। तो ये पहला काम आपने कर लिया। तो यहाँ पे कई सारे ऐसे तरीके जिससे आप ट्राई कर सकते हैं। फ्रेंड्स मैं यहाँ पे कंफर्म नहीं बता सकता, बट मैं यहाँ पे ये ज़रूर बता सकता हूँ उसमें आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है एंड टू एफ ए आप वहाँ पे अनेबल कर सकते हो। तो पहला तरीका यहाँ पे ये कि यहाँ पे आपको क्या करना है, प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पे आपको सबसे पहले तो मैसेंजर ओपन करना है।
ओके, आप मैसेंजर यूज़ करते होगे, फेसबुक अगर आप यूज़ करते हो तो फ्रेंड्स यहाँ पे सिंपली मैं मैसेंजर को सर्च करता हूँ एंड मैसेंजर के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो जैसे मैसेंजर के ऊपर आ जाते हैं फ्रेंड्स तो वही वाली आईडी यहाँ पे आपको शो होने वाली है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वही वाले आईडी मुझे शो हो रही है, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे यही करना है, उस वाले आईडी पे जाना है फ्रेंड्स एंड उसका जो पासवर्ड है वो आपको डाल देना है एंड वहाँ पे आपको लॉगिन करना है। अब लॉगिन करते ही फ्रेंड्स वो वाला एरर यहाँ पे आपको शो होने वाला है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले तो क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ से एक बार आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना ऑप्शन आपको मिल जाएगा, जहाँ पे फ्रेंड्स यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है नीचे, एंड यहाँ पे आपको Logout पर क्लिक करना है। जैसे Logout पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक सही स्टेप बता रहा हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पे आपको क्या करना है, जो भी आईडी पे वहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है वो आईडी फिर से यहाँ पे आपको डाल देना है फ्रेंड्स। ओके, यहाँ पे आपको डालना है, उसके बाद यहाँ पे आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करते ही यहाँ पे एरर आपको शो होने वाला है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे वाले इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आगे की प्रोसेस कंप्लीट करनी है। वहाँ पे आप टू फैक्टर को लगा सकते हैं। अब यहाँ पे भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप क्या है जहाँ पे आप यहाँ पे इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। नेक्स्ट तरीका यहाँ पे ये कि यहाँ पे आपको इंस्टाग्राम को ओपन करना है। जो भी आपका इंस्टाग्राम है जो उस फेसबुक अकाउंट के साथ लिंक था तो उससे ओपन करिए। जैसे ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद प्रोफाइल पर क्लिक कर लेना है। जैसे प्रोफाइल पे आएंगे तो यहाँ पे आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे सेटिंग एंड प्राइवेसी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे अकाउंट सेंटर इस वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको प्रोफाइल शो होने वाले है, इसके ऊपर क्लिक करिए। तो क्लिक करते ही वही वाला आईडी यहाँ पे आपको शो होने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वो वाला आईडी मुझे यहाँ पे शो हो रहा है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको कंफर्म करना है पहले तो यहाँ पे ये वाला आईडी यहाँ पे है या नहीं है, तो यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है फ्रेंड्स एंड यहाँ पे बस आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे two-factor authentication वाला ऑप्शन आपको शो होने वाला है, इसके ऊपर क्लिक करिए। जैसे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे इस वाले फेसबुक अकाउंट पर क्लिक करना है एंड फ्रेंड्स बस उस वाले फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड यहाँ पे आपको डाल देना है। तो पासवर्ड डालते ही फ्रेंड्स यहाँ पे आप टू फैक्टर को चेंज कर सकते हो या लगा सकते हो। जो भी टू फैक्टर आपको लगाना है उसके ऊपर टिक करिए। टिक करने के बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद मोबाइल नंबर ऐड करना है, जो भी मोबाइल नंबर ऐड करना चाहते हो। उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। अब जैसे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे टू फैक्टर को आप लगा सकते हो या चेंज करना चाहते हो तो इस तरह से आप चेंज कर सकते हो। अब फ्रेंड्स यहाँ पे भी आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही है एंड यहाँ पे भी टू फैक्टर आपका नहीं लग रहा है, तो ऐसी स्थिति में आपको नेक्स्ट स्टेप का यूज़ करना है। वो स्टेप क्या, तो वो स्टेप ये कि यहाँ पे आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। क्रोम में यहाँ पे आपको फेसबुक डॉट कॉम डायरेक्टली डाल देना है एंड जैसे फेसबुक डॉट कॉम डालेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे बस आपको आईडी को सिलेक्ट करना है, लॉगिन करना है फ्रेंड्स एंड वहाँ पे keep your account safe का प्रॉब्लम आ जाएगा। वहाँ पे अनेबल two-factor authentication पे क्लिक करके आगे के स्टेप फॉलो करिए।
ऑलरेडी इस वीडियो का मैंने प्रूफ कम्प्लीटली एक वीडियो में दे दिया है, जहाँ पे ये तरीका पहले भी काम करता था, अभी भी आप चेक कर सकते हो वो काम कर रहा है या नहीं। और भी फ्रेंड्स कई सारे तरीके जैसे कि फेसबुक लाइट का भी यूज़ कर सकते हैं, वहाँ पे भी फ्रेंड्स लॉगिन करके अनेबल two-factor authentication उस पर क्लिक करके आप अनेबल कर सकते हो। वहाँ पे भी प्रॉब्लम आ रही है तो फ्रेंड्स हमें तो यहाँ पे फेसबुक को फीडबैक ही देना होगा एंड फीडबैक देने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपडेट का वेट करना होगा। फेसबुक का लेटेस्ट अपडेट में यहाँ पे जो ग्लिच है वो फ्रेंड्स यहाँ पे सॉल्व हो सकता है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे आखिरी एक सोल्यूशन में और बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, जो भी अभी आप यहाँ पे स्टेप फॉलो कर रहे हैं तो ये आपको क्या करना है, ये आपके ही डिवाइस पर करना है, किसी और के नहीं। चलिए तो मैं आशा करता हूँ आपकी यहाँ पे प्रॉब्लम जल्द से जल्दी सॉल्व हो जाए एंड आप अपने टू फैक्टर को लगा सके एंड अपने आईडी को लॉगिन कर सके। प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रा डिटेल में भी प्रॉब्लम के बारे में बता सकते हैं। अब फ्रेंड्स ये कितने दिनों से आपको प्रॉब्लम आ रही है वो भी ज़रा कमेंट बॉक्स बता सकते हैं। वीडियो अल्प लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। इस बारे में कोई भी जानकारी जाननी है कमेंट कर सकते हैं एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए कमेंट कर लो बस एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर क्लिक करो। यही वीडियो एक सही जानकारी आपको प्रोवाइड करने वाला है फ्रेंड्स, जो भी पॉसिबल तरीके वो बताने वाला। अब जाते जाते फ्रेंड्स किसको कोई अकाउंट रिकवर करना है, फेसबुक का भी कोई अकाउंट रिकवर करना है तो आई बटन पे वीडियोज़ है, डिस्क्रिप्शन में वीडियोज़ है, चेक कर सकते हैं एंड स्क्रीन के ऊपर प्लेलिस्ट भी है, इसे भी चेक कर सकते हो। धन्यवाद एम एच भाई का वीडियो देखने के लिए, थैंक यू.